हेलो दोस्तों, मैं आपका गाइड, आपका दोस्त अनुराग पांडे और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। भारत का संविधान चल रहा है और इसमें हमने पिछले वीडियो में कंप्लीट किया है उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के बारे में, जिसमें हमने उपराष्ट्रपति के चुनाव, पद, शर्तें, योग्यता, इन सब के बारे में बताया था। साथ में ये भी बताया था कि कौन से उपराष्ट्रपति हैं जो कि राष्ट्रपति भी बने, उनका उपराष्ट्रपति में भी कार्यकाल के अनुसार उनका कौन सा क्रम था। साथ में ये भी बताया कि व्यक्ति के अनुसार उनका कौन सा क्रम था, जैसा कि आपको आपके पेपर में जो प्रश्न आते हैं कुछ इस तरीके से आते भी हैं, है ना। अब ये भी आती हैं कि पद की रिक्तता कैसी है, पद की अवधि क्या है, शक्ति और कार्य के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि आपके प्रश्न में पूछे जाते हैं। साथ में हम प्रधानमंत्री के बारे में भी देखे थे, जिसमें हम बताए थे प्रधानमंत्री की नियुक्ति से संबंधित क्या प्रावधान है, ठीक है। और हम फिर उनकी शक्तियाँ, कार्य के बारे में बताए, राष्ट्रपति के संबंध में, मंत्रिपरिषद के संबंध में, संसद के संबंध में और भी अन्य शक्तियाँ, कार्य हैं। हमने ये भी बताया था कि कौन ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो कि मुख्यमंत्री भी रहे हैं पहले, और कौन ऐसे प्रधानमंत्री हुए कि जिन जो राज्यसभा के सदस्य भी थे। तो इन सब के बारे में हमने पिछली वीडियो में बात की है। आप अगर वीडियो को सुनेंगे, वीडियो को देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। और इसी उम्मीद से, इसी बेस पर हम बनाते हैं वीडियो कि ताकि आप एक से दो बार अगर सुनेंगे वीडियोज़ को तो आपको वो चीज़ें बहुत अच्छे से याद हो जाएंगी, और याद ही नहीं होंगी, आपके परीक्षा में अच्छे से अच्छे मार्क्स लाने में आप सफल भी होंगे, ठीक है। तो इसी उम्मीद के साथ आज हम अगली वीडियो देखेंगे जो कि केंद्रीय मंत्रिपरिषद से संबंध होगी, ठीक है। केंद्रीय मंत्रिपरिषद हम टॉपिक पर आते हैं, तो चैप्टर है केंद्रीय मंत्रिपरिषद। केंद्रीय मंत्रिपरिषद के बारे में आपको बता दें कि इसका जो नेता होता है वो प्रधानमंत्री होता है, जिसके बारे में हम पिछले वीडियोज़ में, पिछले वीडियो में हमने बताया भी है आपको, ठीक है। उस मंत्रिपरिषद के गठन से लेकर उनके नियंत्रण तक की जिम्मेदारी प्रधानमंत्री की ही होती है। आपको हमने ये सब चीज़ें बता रखी हैं। हमने ये भी बता रखा है कि प्रधानमंत्री अगर इस्तीफा देते हैं तो मंत्रिपरिषद अपने आप समाप्त भी हो जाती है। इस बात का भी जिक्र हमने किया है।
तो भाई मंत्रिपरिषद देखेंगे, वो भी कौन सी? केंद्रीय मंत्रिपरिषद। आपको पता है कि भारत में एक केंद्रीय मंत्रिपरिषद है और एक राज्यों की भी मंत्रिपरिषद होती है, जो कि विधानसभा के विधानसभा विधान परिषद मतलब विधानमंडल के सदस्य उसमें शामिल होते हैं। तो आज की क्लास होगी, आज की वीडियो है केंद्रीय मंत्रिपरिषद पर। तो सबसे पहले हम देखेंगे, हम पॉइंट टू पॉइंट देखेंगे, ज़्यादा हम कुछ बताने की कोशिश नहीं करेंगे एक्स्ट्रा, क्योंकि हमें पता है एक्स्ट्रा बताने से परेशानी होती है और डाउट ज़्यादा होते हैं, साथ में कन्फ्यूजन भी बढ़ता है। ठीक है, तो जितना परीक्षा में महत्वपूर्ण है उतनी ही जानकारी हम देंगे आपको। तो देखते हैं केंद्रीय मंत्रिपरिषद। याद रखिएगा पहली चीज़ कि भारत के संविधान में सरकार की संसदीय व्यवस्था कैसी है। संसदीय व्यवस्था ब्रिटिश मॉडल पर आधारित है, जो कि कई बार प्रश्न में पूछा गया है। ठीक है, याद रखना। राजनैतिक और प्रशासनिक व्यवस्था की मुख्य कार्यकारी अधिकारी वही मंत्रिपरिषद होती है। राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था की मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ जैसी व्यवस्था जो होती है, जैसा पद होता है वो मंत्रिपरिषद का ही होता है। ध्यान रखना, संविधान में भी इसका वर्णन किया गया, मंत्रिपरिषद का वर्णन संविधान में मिलता है अनुच्छेद चौहत्तर के तहत। हमने पढ़ा है कि राष्ट्रपति जब हम पढ़ रहे थे तो उसमें हमने आपको बताया भी था, अनुच्छेद चौहत्तर के तहत राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह से और सहायता से काम करता है। ठीक है, तो मंत्रिपरिषद शब्द का प्रयोग कुछ इस तरीके से किया गया है अनुच्छेद चौहत्तर में। याद रखना, राष्ट्रपति की सहायता और सलाह के अनुसार। अनुच्छेद पचहत्तर क्या है कि मंत्रियों की नियुक्ति, कार्यकाल, उत्तरदायित्व, शपथ और अर्हता, वेतन भत्ते, इन सब का जिक्र जो है आपके अनुच्छेद पचहत्तर में किया गया। याद रखना, अनुच्छेद पचहत्तर में पूछ लिया जाए कि किसका जिक्र किया गया तो ये मत भूल जाना कि किसी एक ही चीज़ का जिक्र होगा, नियुक्ति या कार्यकाल या उत्तरदायित्व या शपथ या वेतन भत्ता अर्हता, सबका जिक्र अनुच्छेद पचहत्तर में ही किया गया है। चौहत्तर में हम पहले भी बताए हैं कि राष्ट्रपति की सहायता को सहायता, परामर्श और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद का गठन किया जाता है, जो कि संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर में ऐसे बताया गया है। तो संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर में मंत्रिपरिषद का जो शब्द का प्रयोग किया गया वो इस तरीके से हुआ है। ठीक है, याद रखना। आगे देखते हैं, प्रधानमंत्री के सहित, याद रखना ये प्रश्न आया हुआ है, पीसीएस में ही पूछा गया था पिछली बार, यूपी पीसीएस 2020 वाले पेपर में ये वाला प्रश्न था कि प्रधानमंत्री सहित मंत्रिपरिषद के प्रधानमंत्री के साथ में उनको मिलाकर है। याद रखना, मंत्रिपरिषद के सदस्यों की कुल संख्या जो है लोकसभा के कुल संख्या का पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगा। उसमें था, प्रश्न था ये वाला पिछली बार में। ओके, और ये कौन से प्रावधान में है, संशोधन कौन सा था? तो भैया याद रखना इक्यानवेवां, नाइनटीन फर्स्ट, नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट 2003 के द्वारा ये प्रावधान किया गया है। ठीक है, राज्यों में भी यही व्यवस्था है कि 15% से अधिक नहीं हो सकते, लेकिन जो छोटे राज्य हैं वहाँ पर याद रखना कि डिपार्टमेंट तो उतने ही होंगे क्योंकि राज्य हैं, और जब राज्य हैं और डिपार्टमेंट उतने ही हैं तो मंत्रियों की संख्या भी एक निर्धारित होगी, एक लिमिट होगी, मतलब चालीस, पंद्रह परसेंट या चालीस राज्यों के लिए है, या तो पंद्रह परसेंट हो जाए या फिर चालीस तो रहेंगे ही रहेंगे। हम्म? आगे क्या है, मंत्री जो हैं राष्ट्रपति के प्र-, राष्ट्रपति प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं। हमने प्रधानमंत्री वाले में भी बताया था आपको कि प्रधानमंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। राष्ट्रपति वाले भी चैप्टर में हमने आपको बताया है चीज़, याद रखना। मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। राष्ट्रपति मंत्रियों को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाता है। तो मंत्रियों को पद और गोपनीयता की शपथ कौन दिलवाता है भाई? राष्ट्रपति महोदय दिलवाते हैं। ठीक है, याद रखना, हम लोग पढ़ रहे हैं, थोड़े जानकार भी हैं, तो हमें महामहिम, महामहिम बोलने में जरा भी हिचक नहीं होनी चाहिए। महामहिम शब्द का प्रयोग हमें राष्ट्रपति शब्द के प्रयोग करने से पहले करना चाहिए, याद रहे ये चीज़ आपको। ठीक है, ध्यान देने वाली बात है। ठीक है, आगे है, मंत्रियों के वेतन भत्ते जो होते हैं वो संसद के द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। हमने आपको प्रधानमंत्री वाले वीडियो में क्या बताया था भाई कि प्रधानमंत्री का जो वेतन भत्ता है वो, वो कैसे, वो किस बेस में प्रधानमंत्री के अनुसार मिलता है, संसद ही तय करती है। याद रखना, प्रधानमंत्री जो वेतन भत्ते पाते हैं वो प्रधानमंत्री के रूप में नहीं मिलता उनको। ठीक है, मंत्री के उत्तरदायित्व क्या होते हैं भाई? अनुच्छेद 75 में बताया गया है। अनुच्छेद 75 में कहा गया है कि मंत्रियों का जो उत्तरदायित्व होता है वो सामूहिक है। सामूहिक कैसा है भाई? लोकसभा के प्रति सामूहिक उत्तरदायी होते हैं। कैसे? कि जब लोकसभा मंत्रिपरिषद के विरुद्ध, विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित करती है, हम कैसे कह सकते हैं कि लोकसभा के प्रति सामूहिक उत्तरदायी होते हैं मंत्रिपरिषद? इसको हम इस बात से समझ सकते हैं कि जब लोकसभा मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित करती है तो सभी मंत्रियों को, उसमें राज्यसभा के भी मंत्री शामिल होते हैं, याद रखना, राज्यसभा के भी सदस्य जो होते हैं वो भी मंत्री बनते हैं, सबको इस्तीफा देना पड़ता है। फिर बात समझ रहे ना? तो याद रखना ये वाला पॉइंट आ चुका है, ये राज्यसभा के भी मंत्री वाला पॉइंट आया हुआ है पेपर, पेपर में आपके।
तो लोकसभा जब मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित करती तो राज्यसभा के सदस्य भी उसमें शामिल होते हैं उस मंत्रिपरिषद में, तो उन्हें त्यागपत्र देना पड़ता है। ये है एक कि हम इससे बता सकते हैं भैया कि लोकसभा के प्रति सामूहिक उत्तरदायित्व होता है इनका। दूसरा क्या है कि मंत्रिपरिषद राष्ट्रपति को राष्ट्रपति को इस आधार पर लोकसभा को विघटित करने की सलाह दे सकती है कि सदन जनमत का निष्ठापूर्ण प्रतिनिधित्व नहीं करता है। मंत्रिपरिषद भी सिफारिश कर सकती है राष्ट्रपति से कि भाई ये लोग जो हैं जनमत का निष्ठापूर्ण प्रतिनिधित्व नहीं कर पा रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, इसलिए इसे भंग कर दिया जाए, ठीक है, लोकसभा को विघटित कर दिया जाए। आगे क्या है कि मंत्रिपरिषद, मंत्रिमंडल के जो निर्णय हैं वो सभी मंत्रियों के लिए बाध्यकारी होते हैं। मंत्रिमंडल के जो निर्णय हैं, अभी हम आगे देखेंगे मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल में अंतर क्या होता है, ये भी हम देखेंगे, तब आपको समझ में आएगा मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल में अंतर क्या है आखिरकार। हम कहीं कहीं दोनों शब्दों का एक एक ही साथ मिला देते हैं दोनों को, ठीक है, अंतर हम बताएंगे आगे, लेकिन अभी ध्यान रख, रखना है कि मंत्रिमंडल के निर्णय सभी मंत्रियों के लिए बाध्यकारी होते हैं। सभी मंत्री कौन? कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, राज्य मंत्री, स्वतंत्र प्रभार, यही तो होते हैं मंत्री। व्यक्तिगत उत्तरदायित्व भी है, अनुच्छेद पचहत्तर में ही दिया गया है, व्यक्तिगत उत्तरदायित्व भी है। व्यक्तिगत कौन सा है कि राष्ट्रपति राष्ट्रपति किसी मंत्री को बर्खास्त कर सकता है। हम्म? आगे है कि मंत्रिपरिषद को लोकसभा में विश्वास मत प्राप्त होने के बाद भी, मंत्रिपरिषद को अगर लोकसभा में विश्वास मत प्राप्त है तब भी राष्ट्रपति किसी मंत्री को बर्खास्त कर सकता है। भाई हो सकता है कि वो मंत्रिपरिषद के मर्यादा को बनाए रखने में सक्षम ना हो, है ना। अब मर्यादा क्या होती होगी कि गोपनीयता बनाए रखने की, ठीक है। इस बात के लिए किसी एक मंत्री को भी राष्ट्रपति महोदय क्या कर सकते हैं, हटा सकते हैं, उसको बर्खास्त कर सकते हैं। अब मंत्रिपरिषद की संरचना अगर देखते हैं तो मंत्रिपरिषद की संरचना कैसी होती भाई? मंत्रिपरिषद में कैबिनेट, राज्य और उपमंत्री, कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री और उपमंत्री, याद रखना कि इनके पद क्रम, वेतन और राजनीतिक महत्व में भी अंतर होता है। इन तीनों प्रकार के मंत्रियों में भी पदक्रम, वेतन और राजनीतिक महत्व का अंतर होता है। ये हमें ये शब्द याद रखना है। अब मंत्रिमंडल की भूमिका देख लेते हैं। मंत्रिमंडल की भूमिका क्या होती भाई?
मंत्रिमंडल की अगर हम भूमिका के बारे में चर्चा करते हैं तो हमें याद रखना है कि राजनैतिक और प्रशासनिक व्यवस्था में उच्चतम निर्णय लेने वाली संस्था है। राजनैतिक और प्रशासनिक व्यवस्था में उच्चतम निर्णय लेने वाली संस्था होती है मंत्रिमंडल। केंद्र सरकार की मुख्य नीति निर्धारक अंग होती है। केंद्र सरकार की मुख्य नीति निर्धारक अंग होती है। आगे कि केंद्र सरकार की उच्च कार्यकारिणी भी होती है। मंत्रिमंडल की बात करें, मंत्रिपरिषद की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पे। साथ में केंद्रीय प्रशासन की मुख्य समन्वयक भी है मंत्रिमंडल। मंत्रिमंडल केंद्रीय प्रशासन की मुख्य समन्वयक है। राष्ट्रपति की मुख्य सलाहकारी संस्था भी होती है मंत्रिमंडल, ना कि मंत्रिपरिषद। मंत्रिपरिषद मंत्रिमंडल में अंतर बताएंगे, ध्यान रखना। यहाँ पे मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग हम कर रहे हैं बार बार, तो मंत्रिमंडल का ही प्रयोग करेंगे हम, और पेपर में भी मंत्रिमंडल ही रहेगा, वहाँ मंत्रिपरिषद नहीं हो जाएगा, ध्यान रखना सब लोग। जो कि बाध्यकारी भी है। मुख्य आपदा प्रबंधक होती है ये मंत्रिमंडल, मुख्य आपदा प्रबंधक होती है। हमने आपको प्रधानमंत्री वाले वीडियो में बताया था कि मुख्य आपदा प्रबंधक राजनीतिक रूप से देखें तो मुख्य आपदा प्रबंधक के रूप में काम करता है प्रधानमंत्री। तो भाई वीडियो को ध्यान से सुनने की ज़रूरत है, जो कि आपके परीक्षा में ज़्यादा से ज़्यादा अंक पाने में आप सफल हो जाएंगे। और भरोसा रखिए कि तीन महीना या दो महीना, तीन महीना आपका एग्ज़ाम है, उस एग्ज़ाम में, उस परीक्षा में आपके सफल होने की जिम्मेदारी है। अगर आप लोग ध्यान से पढ़ेंगे तो। तरीका हम बताएंगे, चलना आपको है और हमारे अनुसार ही चलना है, हम आपके अनुसार नहीं चल सकते, याद रखना ये बात। आगे है कि सभी बड़े विधायी और वित्तीय मामलों से निपटती है मंत्रिमंडल। मंत्रिमंडल की बात हो रही। साथ में संवैधानिक अधिकारी व वरिष्ठ सचिवालय प्रशासकों की नियुक्ति को भी नियंत्रित करती है। संवैधानिक अधिकारियों और वरिष्ठ सचिवालय प्रशासकों की नियुक्ति को भी नियंत्रित करती है। साथ में विदेश मामला और विदेश नीतियों को भी देखने का काम कौन करती है भैया? मंत्रिमंडल करती है। ठीक है, तो यहाँ पे हो गया मंत्रिमंडल का सारा का सारा काम। अब हम देखेंगे मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल में अंतर, जो कि सबसे बड़ा कंफ्यूजन होता है यहाँ पे। कि आप मंत्रिमंडल को भी मंत्रिपरिषद मान लेते हैं, मंत्रिपरिषद को मंत्रिमंडल मान लेते हैं, लेकिन जबकि सच्चाई ये है कि दोनों में बहुत बड़ा अंतर होता है। वो अंतर कैसा होता है वो हम देख लेते हैं। अब मंत्रिमंडल क्या है अब देखते हैं। एक तरफ हम मंत्रिपरिषद रख दिए, एक तरफ मंत्रिमंडल रख दिए।
अभी हमने जो ऊपर बताए वो मंत्रिमंडल के बारे में बताए थे। अब देखना, मंत्रिपरिषद में 60 से 70 मंत्री लगभग होते हैं, उसमें सब लोग आएंगे, कैबिनेट भी आएंगे, राज्य मंत्री, स्वतंत्र प्रभार, सब लोग उसी में शामिल हो जाएंगे मंत्रिपरिषद में। लेकिन मंत्रिमंडल में कौन होंगे? सिर्फ और सिर्फ आपके कैबिनेट मंत्री शामिल होंगे। जो हमने पद महत्व के में अंतर बताया था वो यही है कि मंत्रिमंडल में सिर्फ और सिर्फ आपके कैबिनेट मंत्री शामिल होते हैं, वो भी 15 से 20 इनकी सदस्य संख्या होती है। कैबिनेट, देखिए कैबिनेट, राज्य और उपमंत्री ये तीनों इसमें आते हैं, लेकिन मंत्रिमंडल में सिर्फ और सिर्फ कैबिनेट मंत्री को शामिल किया जाता है। बात समझ गए? आगे है मंत्रिपरिषद कोई सामूहिक कार्य नहीं है इनका, इनका कोई भी सामूहिक कार्य नहीं, लेकिन मंत्रिमंडल का भैया कार्यकलाप तो सामूहिक ही है, याद रखना, सामूहिक ही है मतलब स्टेटमेंट में भी सामूहिक ही है आ जाए तो भी वो सही माना जाएगा। वहाँ पे आप ये मत सोच लेना इस शब्द पे कुछ ज़्यादा जोर दिया गया तो शब्द ये स्टेटमेंट गलत ही हो जाएगा। आगे है कागज़ों में सभी शक्तियाँ प्राप्त हैं, मंत्रिपरिषद को कागज़ों में सभी प्रकार की शक्तियाँ मिली हैं, लेकिन वास्तविक शक्तियाँ जो हैं मंत्रिमंडल के पास होती हैं और मंत्रिमंडल क्या करता है, मंत्रिपरिषद की शक्ति का प्रयोग करती है। मंत्रिपरिषद मंत्रिमंडल की शक्ति का प्रयोग करती है, ना कि मंत्रिमंडल मंत्रिपरिषद की शक्ति का प्रयोग करेगा। इसके अलावा कार्यों का निर्धारण कौन करता है भैया? मंत्रिपरिषद के कार्यों का निर्धारण मंत्रिमंडल करता है। और ध्यान रखना कि मंत्रिपरिषद को निर्देश देने का काम करती है मंत्रिमंडल, और मंत्रिमंडल जो निर्देश देगी वो मंत्रिपरिषद के लिए बाध्यकारी भी होगी। यहाँ ये भी ध्यान देने की जरूरत है। साथ में मंत्रिमंडल के निर्णय को लागू करती है कौन? मंत्रिपरिषद। मंत्रिपरिषद क्या करती है? मंत्रिमंडल के निर्णय को लागू करती है। साथ में मंत्रिपरिषद क्या करेगी? मंत्रिपरिषद के द्वारा मंत्रिमंडल अपने निर्णयों के अनुपालन की देखरेख करती है। दोनों में बहुत बड़ा अंतर है कि मंत्रिमंडल जो भी निर्देश देगा मंत्रिपरिषद उसको लागू करेगा, और जो मंत्रिमंडल लागू, वो मंत्रिपरिषद लागू करेगा उसकी देखरेख करेगी मंत्रिपरिषद। फिर आगे है कि मंत्रिपरिषद जो है वो आपकी मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। मंत्रिमंडल, वो मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, और जो उत्तरदायी होती है उसको लागू कौन करता है? लागू करती है मंत्रिपरिषद। कि भैया मंत्रिपरिषद जो है लोकसभा के प्रति सामूहिक जिम्मेदारी को लागू करती है। वर्तमान में अगर हम देखें मंत्रालय हैं 67, 67 मंत्रालय हैं।
ठीक है, पूरे भारत में सड़सठ मंत्रालय हैं इस समय। संघीय मंत्रिमंडल का जो पुनर्गठन हुआ था, याद रखना ये प्रश्न आ चुका है, संघीय मंत्रिमंडल मंडल का जो पुनर्गठन हुआ उसका विचार दिया था गोपाला स्वामी अयंगार ने। गोपाला स्वामी अयंगार नाम सुना होगा आपने, ठीक है। चलिए, मंत्रिमंडल सचिवालय का काम क्या होता है, इस पे प्रश्न आ चुका है। तो काम क्या भाई? काम है कि मंत्रिमंडल बैठकों के लिए कार्यसूची तैयार करना, मंत्रिमंडल बैठकों के लिए कार्यसूची तैयार करना और मंत्रिमंडल सम-, समितियों के प्रति सचिवालयी सहायता का प्रावधान करती है। मंत्रिमंडल समितियों के लिए सचिवालयी सहायता का प्रावधान करती है मंत्रिमंडल सचिवालय। मंत्रिमंडल सचिवालय द्वारा मंत्रिमंडल और मंत्रिमंडलीय समितियों को उपलब्ध कराए जाने वाली सचिवीय सहायता में किन-किन चीज़ों को शामिल किया जाता है, ये हम देख लेते हैं। किन-किन चीज़ों को शामिल किया जाएगा भाई? कि प्रधानमंत्री के आदेश पर मंत्रिमंडल की बैठकें आयोजित करना सचिवालय का काम है, सचिवीय सहायता के रूप में कि प्रधानमंत्री के आदेश पर मंत्रिमंडल की बैठक आयोजित होगी। मंत्रिमंडलीय बैठकों के लिए कार्यसूची तैयार करना और उनका वितरण करना भी सचिवीय सहायता के अंतर्गत आता है। यह भी प्रश्न आ चुका है, UPSC में पूछा गया है। कार्यसूची से संबंधित सभी दस्तावेजों का वितरण करना सचिवीय सहायता के अंतर्गत है। किए गए विचार विमर्श का रिकॉर्ड भी तैयार करना होता है सचिवी सचिवालय को। प्रधानमंत्री की अनुमति प्राप्त होने के बाद रिकॉर्ड का वितरण भी करना होता है, सचिवालय का काम है ये, याद रखना। आगे है कि मंत्रिमंडल द्वारा लिए गए निर्णयों के क्रियान्वयन की निगरानी भी करती है सचिवालय। यहाँ पे भी हमें डाउट नहीं होना चाहिए, कंफ्यूज नहीं होना है, बात समझ के रखना सब लोग। फिर आगे भी है कुछ, आगे ये हुआ, ये है आपका पूरा मंत्रिमंडल सचिवालय का काम है पूरा पूरा, ठीक है, जिसमें आपके पेपर में कई बार प्रश्न पूछे गए हैं और इसमें से कुछ पॉइंट्स हैं जो आए हुए हैं, जैसे ये वाला पॉइंट आया हुआ है, पहला वाला पॉइंट आया हुआ है, ये भी पूछा गया है पेपर में, ठीक है। तो याद रखना भाई, कार्यसूची तैयार वैयार करने वाला जो काम है ना, वो सब भी उसमें आया हुआ है, ये वितरित करने वाला, ये सब भी आया हुआ है। तो भाई याद रखना, स्टेटमेंट के रूप में हो चाहे जैसे भी हो, पेपर में आएगा जरूर और आया हुआ है पहले से भी, तो याद रखने की ज़रूरत है हमें। आगे देख लेते हैं, कुछ व्यक्ति हैं और उनकी समाधि स्थल पर प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे जवाहरलाल नेहरू का समाधि स्थल कौन सा भाई? शांतिवन। लाल बहादुर शास्त्री का समाधि स्थल कौन सा है? प्रधानमंत्री हमारे रहे हैं, आपको पता होगा, है ना, विजय घाट।
इंदिरा गांधी, श्रीमती इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री रही हैं, याद करिए, राष्ट्रीय आपात लगा था, है ना, गरीबी हटाओ का नारा दिया था इन्होंने, ये तो पता है ना ये सब। तो श्रीमती इंदिरा गांधी जो हैं, इनका समाधि स्थल है शक्ति स्थल नाम है इसका। फिर आगे है राजीव गांधी जी, ये भी प्रधानमंत्री रहे इंदिरा जी की मृत्यु के बाद। तो राजीव गांधी समाधि स्थल का नाम क्या है? नाम है वीर भूमि, वीर भूमि नाम है। महात्मा गांधी, महात्मा गांधी के सबको पता होगा राजघाट। कभी आप दिल्ली गए हो तो आप जब निकलते हैं सीपी की तरफ, इधर से आप जब जाएंगे ना डीयू की तरफ से, मतलब मुखर्जी नगर से, तो आप रास्ते में राजघाट मिलेगा आपको, राजघाट है, ठीक है। रेलवे लाइन को नीचे से पार करेंगे, उधर आगे जाके फिर घूमना पड़ेगा, फिर वापस दूसरे रोड से, फिर नीचे से होकर जब ऑटो जाती है तो राजघाट से ही होकर जाती है। हम्म? डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा हमारे राष्ट्रपति रहे हैं ये, ठीक है। इनकी जो समाधि स्थल इनका है वो है कर्मभूमि। याद रखना भैया, कर्मभूमि किसका समाधि स्थल है? तो है भैया शंकर, डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा का, जो हमारे भूतपूर्व राष्ट्रपति भी रहे हैं, ठीक है। तो अब हम आज हम यहीं तक देखेंगे, जो कि हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हुआ है, ठीक है। केंद्रीय मंत्रिपरिषद हम देख लिए हैं। अब आगे वाली वीडियो में हम देखेंगे संसद। संसद में हम आपको बताएंगे कि उसमें राज्यसभा का गठन, राज्यसभा के गठन का प्रावधान कैसा है, लोकसभा के गठन का प्रावधान कैसा है, उसके उनकी अपनी शक्तियाँ कैसी हैं, उनके अपने कार्य कौन-कौन से हैं, वो किस तरीके से काम करते हैं। इन सब में प्रस्ताव जो लाए जाते हैं, निंदा प्रस्ताव, विश्वास प्रस्ताव, इन सब के बारे में हम जानेंगे इसी चैप्टर में। संसद, ये संसद वाले ही चैप्टर में हम ये सब देख लेंगे, ठीक है। तो भाई वीडियो को ध्यान से सुनने की ज़रूरत है, ध्यान से सुनेंगे तो उम्मीद है कि आप अपने परीक्षा में अच्छा सा अच्छा प्रदर्शन भी कर लेंगे, अच्छे से अच्छा मार्क्स भी ले लेंगे, निकाल लेंगे आप वहाँ से, और पास भी हो जाएंगे आप, ठीक है। और सिर्फ पास ही होना, वहाँ, वहाँ का वो कोई पीएचडी नहीं करनी हमें, तो इसलिए ज़्यादा डीपली नहीं जाके नॉर्मल जो पेपर में पूछा जाता उसके बारे में जानकारी रखनी हमें।
उससे ज़्यादा की जानकारी की ज़रूरत नहीं हमें। तो इसी के साथ आज की वीडियो हम यहीं पर समाप्त करेंगे। बहुत ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं बनी, करीब चौबीस पच्चीस मिनट की वीडियो है ये बस, ठीक है। तो वीडियो को ध्यान से सुनिए और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके आप लोग इसको शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को मदद मिल सके, ठीक है। क्योंकि समय कम है और इस परिस्थिति भी ऐसी है, तो इसलिए उनको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिलना चाहिए। तो इसी के साथ आज की वीडियो में यहीं समाप्त करेंगे। अगले वीडियो के साथ कल मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।